नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर स्वाति मालीवाल के केस से जुड़ी आपको बता रहे हैं, जहां Arvind Kejriwal के पीए Bibhav Kumar को गिरफ्तार कर लिया गया है। बड़ी बात यह है कि Bibhav Kumar को सीएम आवास के अंदर से ही हिरासत में लिया गया। उसके बाद Delhi police की टीम उसे सिविल लाइंस के थाने लेके गई। उसके बाद बड़ी अपडेट आपको बता रहे हैं कि गिरफ्तारी भी हो चुकी है। पिछले कई दिनों से Delhi police लगातार Bibhav Kumar की तलाशी में जुटी हुई थी। 10-10 टीमों को लगाया गया था, लेकिन देखिए बिभव मिलते कहाँ है, Arvind Kejriwal के आवास के अंदर ही मिलते हैं। तो गिरफ्तारी कितना बड़ा झटका और अब अगला नंबर किसका है बताएंगे आपको तमाम अपडेट के साथ। मेरे साथ जुड़े हैं capital tv के editor in chief DrManishKumar. कितनी बड़ी गिरफ्तारी, ये 2-3 दिनों से भाग रहे थे, लेकिन मिलते हैं वो Arvind Kejriwal के घर के ही अंदर।
देखिए, Arvind Kejriwal ने तो शपथ खाई थी, संविधान की रक्षा करूंगा, कानून को लागू करवाऊंगा। यही तो शपथ लेता है आदमी जब मुख्यमंत्री बनता है। एक अपराधी को, एक आरोपी को आप अपने घर के अंदर शरण दे रखे, कितनी शर्मनाक बात है कि इस व्यक्ति को पुलिस तलाश रही है, दस-दस टीम पूरे देश भर में उसको छान छान मार रही कि कहां छिपा हुआ है। लास्ट लोकेशन बताया गया कि भाई अमृतसर में है, लखनऊ में वो लास्ट नजर आया केजरीवाल के साथ। इसका मतलब क्या है? और आज गिरफ्तारी हुई कहां से? तो चीफ मिनिस्टर के घर के अंदर मौकाए वारदात पे। इसका मतलब यह है कि Arvind Kejriwal Bibhav Kumar को प्रोटेक्शन दे रहे थे अपने सरकारी निवास के अंदर। एक आरोपी, एक भगोड़े को वो वहां पे शरण दे रहे थे। एक तो बहुत बड़ा कांड हो गया ये, और पॉलिटिकली भी इसको वो कोई भी व्यक्ति डिफेंड नहीं कर पाएगा। ये नहीं कह पाएंगे कि भाई विभव कहाँ है, नहीं है, नहीं मालूम, इसलिए वो भाग रहे थे मीडिया के सवालों से। अब पहला सवाल और बड़ी जानकारी कि भाई वो पकड़ा कैसे गया। केजरीवाल को ये लगा, विभव को ये लगा कि चीफ मिनिस्टर के घर के अंदर रहेंगे, पुलिस तो अंदर आ नहीं सकती बिना परमिशन के, और जब बताया जाएगा भाई पुलिस आ गई कहीं छिपा देंगे, इतना बड़ा शीश महल है, किसी बेड के अंदर नीचे घुस जाएंगे, तो ऐसा तो नहीं कि केजरीवाल के बेडरूम के अंदर आकर के पुलिस जो है बेड के नीचे झांकेगी, विभव जो है बेड के अंदर छुप गया।
इतना बड़ा शीश महल जो है,
तो पकड़ा यूं इसलिए गया क्योंकि इसने कल एक रिटर्न कंप्लेन किया स्वाति मालीवाल के खिलाफ, उल्टी पुल्टी बातें, बाकायदा मेल से शिकायत दर्ज कराई और स्वाति मालीवाल के ऊपर ही आरोप लगा दिया कि हमने नहीं पिटाई की, उसने बदतमीजी की। कंप्लेनेंट अपने आप को बताते हुए उसने कहा कि भाई मैं तो सिर्फ उनको रोक रहा था, वो बेडरूम में घुस रही थी, भाई तुम्हारा वहां क्या काम है।
तुम तो टेक्निकल तौर पे, आधिकारिक तौर पे आप अब उनके पीए नहीं हो, you are a private person, तो आप केजरीवाल के घर के अंदर उसके रिश्तेदार लगे हुए हो, क्या हो? वहां सिक्योरिटी वाले रुकते तो बात समझ में आता है, आपने रोकने की क्यों कोशिश की? तो खैर ये सारी चीजें अपनी जगह पे है। पुलिस वाले ने उस ईमेल के आईपी एड्रेस को ढूंढना शुरू किया कि ये मेल आया तो आखिर आया कहां से, और मेल के आईपी एड्रेस को ट्रेस करते हुए मालूम चला कि ये केजरीवाल के घर से ही आया है। बस फौरन आज बिना इत्तला दिए हुए पुलिस वहां पे घुसती है और दबोचती है Bibhav Kumar को, जिसको ये लग रहा था कि शीश महल के अंदर वो सुरक्षित है, वो सुरक्षित ना रहा और उसको उठा करके लेकर के, क्या गेम प्लान था? ऑलरेडी विभव की तरफ से कोर्ट में एक अर्जी दायर कर दी गई है, लेकिन कोर्ट ने फौरी राहत नहीं दी और ये कहा कि अभी इसको मैं रिजर्व करके रखा हुआ हूं, शाम में बताऊंगा। मतलब अगर आज शाम तक गिरफ्तार नहीं होता तो कुछ लीगल प्रोटेक्शन मिलने की संभावना थी, तो ना लीगल प्रोटेक्शन मिल पाया, ना केजरीवाल काम आए, ना शीश महल में छुपने का कोई बहाना चल पाया। पुलिस ने इसे दबोच लिया। अब खबर ये आ रही है कि Bibhav Kumar को उठाकर ये सिविल लाइन थाने जो तस्वीर आ रही है उसके अंदर उन्हें ले जाया गया और गिरफ्तार किया गया है और अब उनसे पूछताछ की जाएगी और कोर्ट में इन्हें पेश किया जाएगा।
लेकिन अब विभव का बचना कितना मुश्किल है, क्योंकि जो विभव के खिलाफ धाराएं लगाई गई हैं उसमें तो जमानत मिलना बहुत मुश्किल है।
देखिए, जमानत मिलना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि बिल्कुल आप एक महिला की मॉडेस्टी को आप जो है उसका हनन कर रहे हैं, आप फिजिकल असॉल्ट कर रहे हैं, आप सेक्सुअल असॉल्ट कर रहे हैं, आप महिला के शरीर के उन अंगों पे वार कर रहे हैं जो एकदम ही वर्जित है। आप तो बचेंगे नहीं। किसी कोर्ट में किसी जज के द्वारा आपके प्रति कोई सहानुभूति भी नहीं होगी कि जिस तरह का पाप, जिस तरह का कांड आपने किया है। अब सवाल दूसरा है कि अब जब इनकी गिरफ्तारी होगी, इनसे जो पूछताछ होगी, वो पूछताछ में क्या बताएंगे कि अपने मन से तुमने मारपीट की या फिर किसी के कहने पे की। अगर आपने आपकी बात को ही अगर मान लें कि भाई वो अंदर घुस रही थी, आप रोक रहे थे, रोकने के लिए किसने कहा आपको? आप तो सब लोगों को जानते हो, स्वाति मालीवाल से भी दोस्ती है आपकी, 2004-5 से आप एक दूसरे को जानते हो, आप केजरीवाल को भी जानते हो, आप ये भी जानते हो कि केजरीवाल और स्वाति मालीवाल ये दोनों अच्छे मित्र रहे हैं, ये अपनी पार्टी के वो सांसद हैं, वो राज्यसभा में केजरीवाल ने ही भेजा है। और आप ये भी जानते हैं कि स्वाति मालीवाल ने जिंदगी में केजरीवाल से मिलने के लिए कभी कोई अपॉइंटमेंट नहीं लिया, तो फिर अचानक से आपने उसे रोका, तो फिर रोका क्यों? रोकने के पीछे की वजह क्या थी? आप अपने मन से आपने रोका या आपको केजरीवाल ने कहा कि भाई इसको रोक दो? तो ये सारे सवालों के जवाब प्लस जो रेकी की गई है और जो सबसे बड़ा जो सबूत Bibhav Kumar के खिलाफ अब पुलिस के हाथ लग गई है, वो है एम्स का मेडिकल रिपोर्ट, जिसमें साफ-साफ बताया जा रहा है कि चार जगहों पे चोट लगी है, चार जगहों पे चोट है और बाकायदा मेडिकल रिपोर्ट जो होता है वही, बाकी क्या आम आदमी पार्टी कह रही है, कौन क्या कह रहा है, वो अलग कहानी है। एम्स की रिपोर्ट है, 164 का बयान है, विभव बाबू का बचना नामुमकिन है क्योंकि धाराएं ऐसी हैं। और
बिल्कुल, रिपोर्ट में तो साफ है कि स्वाति मालीवाल के पैरों में चोट लगे हैं, गले में भी और गाल में भी बताया जा रहा है कि निशाने चेहरे में भी चोट लगी थी। लेकिन आम आदमी पार्टी की तरफ से जो वीडियो प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है, बार बार कुछ ऐसे वीडियो शेयर किए जा रहे हैं, फैलाए जा रहे हैं, जिससे ये लगे कि इस पूरे प्रकरण में स्वाति मालीवाल की गलती है। दिखाते हैं कि देखिए किस तरह से स्वाति मालीवाल शीश महल के बाहर से आराम से चलती हुई बाहर आती है, लेकिन अब तो मेडिकल रिपोर्ट भी सामने आ चुका है। अब ये आतिशी मार्लेना क्या कहेंगी?
देखिए, यही ज्यादा अकलमंद होने की वजह से ही आज आम आदमी पार्टी इस गर्त में है। भाई मनीष सिसोदिया के खिलाफ आप जज बन गए थे, कुछ नहीं मिला, ये नहीं मिला, कोई सबूत नहीं, कहा है कैश, ये सब करते रहे, डेढ़ साल से ऊपर जो है हो गया और मनीष सिसोदिया जेल से बाहर नहीं निकला है। यही काम आप कर रहे थे, वीडियो जारी कर रहे हो, किसको दे रहे हो? मीडिया वालों को दे रहे हो कि भाई पैसे खा करके मीडिया वाले उसको वो प्रपंच बताते नहीं हैं।
यही वीडियो है जो हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं, इसमें साफ नजर आ रहा है।
आप देखिए, इसमें एक जो सबसे बड़ी चीज है कि उसको हाथ पकड़ के उसको मैन हैंडल करके घसीट के बाहर ले जाया जा रहा है। और स्वाति मालीवाल ने जैसे ही बाहर Delhi police के लोगों को देखा, उसके, उसको हिम्मत आई, जान में जान आया और तब पुलिस वालों को देखते ही तब उसने अपने हाथ से उसको हाथ छुड़वाया कि छोड़ो मेरे हाथ को, लेकिन घर के अंदर से लगातार उसको पकड़ के घसीट के लाया जा रहा है। इसका मतलब यह है कि बलपूर्वक आपने अपने एक सहयोगी को घसीट के घर से बाहर किया। ये याद रखे आतिशी मार्लेना सौरभ भारद्वाज, आज जो स्वाति मालीवाल के साथ हो रहा है कल तुम्हारे साथ भी होगा, इस पे आश्चर्य मत करना। सबका नंबर लगेगा, सब इसी तरीके से पिट के केजरीवाल के आसियाने से बाहर जाएंगे। योगेंद्र यादव को बाउंसर से मरवाया था इसने, अभी ये बोल नहीं रहे सामने आकर के, लेकिन इन सारी चीजों के ऊपर अब धीरे धीरे हिम्मत आएगी तो ये बताएंगे। ये योगेंद्र यादव राहुल गांधी के साथ जो घूम रहे हैं, इनको बाउंसर से पिटवाया गया था जमीन पे गोद के, साथ में इनके धक्का मुक्की किया गया था, प्रशांत भूषण को धक्का दे दे करके बाहर निकाला गया था। ये मत भूलिए, कोई पहली बार ये सारी घटनाएं नहीं हो रही है। ये सारे लोग अपनी इज्जत बचाने के लिए चुप बैठे, किसी ने कुछ नहीं कहा तो फिर इनका जो है वो मन, ही इज ए मेगलोमैनियक। मैं बार बार कहता हूं, नार्सिसिस्ट है।
लेकिन एक चीज, एक चीज यहाँ पे जो ज्यादा गौर करने वाली बात है, सारा खुलासा तो कहीं ना कहीं बयान तो एक अलग बात है, वीडियो फुटेज से भी होगा, सीसीटीवी फुटेज खंगाले जाएंगे, लेकिन स्वाति मालीवाल ये कह रही है कि वीडियो फुटेज से भी छेड़छाड़ करने की कोशिश की जा रही है।
देखिए, वो सारे ये प्रोपेगेंडा, ये सब कुछ ये धरा का धरा रह जाएगा। कोर्ट में क्या चलेगा,
अभी थोड़ी देर में पेशी होनी है बिभव की।
कोर्ट में क्या मान्य होगा? कोर्ट में मान्य होगा 164 का बयान। वो बयान क्या उन्होंने दिया है वो अभी तक जानकारी नहीं आई है, क्योंकि वो मजिस्ट्रेट के सामने वो बिल्कुल ही सीक्रेट चीज होती है। तो उन्होंने वहां क्या बयान दिया वो महत्वपूर्ण है। दूसरा, मेडिकल रिपोर्ट क्या कह रहा है? अगर मेडिकल रिपोर्ट में चोट है तो ये आम आदमी पार्टी, ये दलाल पत्रकार, ये चीखते चिल्लाते रह जाएंगे, उसका कोई मायने मतलब नहीं है। एम्स ने कह दिया चोट है तो इसकी मतलब है कि पिटाई हुई है और आपने एक महिला की मॉडेस्टी को हनन करने की कोशिश की है। बचना तो बिल्कुल ही ओपन एंड शट केस है। Bibhav Kumar को इसकी सजा भुगतनी पड़ेगी।
धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो वाकई में ये बेहद शर्म की बात है कि जब से ये स्वाति मालीवाल का केस आया, बार-बार Arvind Kejriwal से सवाल पूछे जा रहे थे, लेकिन Arvind Kejriwal ने इस पूरे मुद्दे पर कुछ नहीं बोला, चुप्पी साध रखी थी। लखनऊ पहुंचे थे तो बिभव उनके साथ नजर आए थे, उसके बाद बिभव का कोई अता पता नहीं था। NCW की तरफ से नोटिस जारी कर बिभव को पूछताछ के लिए बुलाया भी गया था, लेकिन बिभव नहीं पहुंचे। Delhi police ने भी बिभव के घर के बाहर नोटिस चस्पा किया था, फिर भी बिभव नहीं पहुंचे। और मिलते तो कहाँ है, वो Arvind Kejriwal के आवास में ही मिलते हैं। मतलब साफ है कि Arvind Kejriwal Bibhav Kumar को संरक्षण दे रहे थे, बचाने की पूरी कोशिश कर रहे थे, लेकिन अब Delhi police ने बड़ा एक्शन लेते हुए Bibhav Kumar की गिरफ्तारी कर ली है। थोड़ी ही देर में तीस हजारी कोर्ट में बिभव को पेश किया जाएगा और जो धाराएं लगाई हैं उससे बिभव का बचना अब इस पूरे मामले में बहुत ही मुश्किल है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital TV.